है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल the BIG BULL 420 पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे टू कैंडलस्टिक पैटर्न में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा कैंडलस्टिक पैटर्न होता है उसके बारे में, कि इस कैंडलस्टिक पैटर्न के बनने से मार्केट क्या मूवमेंट देता है, मार्केट रिवर्स होता है या ट्रेंड रिवर्स होता है या हमारा ट्रेंड जो है कंटिन्यू होता है। तो दोस्तों वीडियो चालू करते हैं बिना किसी देरी के, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले जाकर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से टाइम मिल जाए। दोस्तों आपको इस वीडियो में बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न और बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न के उदाहरण सहित आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाया जाएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी से। तो दोस्तों बुलिश इंगल्फिंग एक ऐसा कैंडलस्टिक पैटर्न होता है जिसके बनने के बाद जो है मार्केट का ट्रेंड रिवर्स हो जाता है। मार्केट डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है, then bullish engulfing candlestick बनता है, देन मार्केट जो है एक अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाता है। वहीं अगर बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक की बात करें तो यह एक अप ट्रेंड के टॉप पर बनने वाला कैंडलस्टिक पैटर्न है और यह भी एक रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न है। यह जो है अप ट्रेंड के टॉप पर बनता है, देन मार्केट वहां से जो है मार्केट का ट्रेंड रिवर्स हो जाता है। इसके बाद हम जो है इसे इसकी कैंडल्स किस प्रकार की होती है इसको समझ लेते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बना है। इसमें क्या होता है कि डाउन ट्रेंड चल रहा होता है, देन मार्केट में जो एक रेड, ग्रीन रेड कैंडल बनती है, एक बेयरिश कैंडल बनती है और बेयरिश कैंडल की अगली कैंडल जो होती है वो एक गैप डाउन ओपनिंग पे चालू होती है, गैप डाउन ओपनिंग से एक ओपन होती है और वो जो क्लोज करती है वो हमारी जो बेयरिश कैंडल होती है रेड कैंडल, इसके ओपन के ऊपर जो है इसका क्लोज देती है। मतलब जो हमारी रेड कैंडल होती है ये इस प्रकार की बनती है कि हमारी जो ग्रीन कैंडल है इसकी पूरी बॉडी के अंदर ये एक रेड कैंडल आ जाए। इंगल्फ करना मतलब होता है निकलना, मतलब ये जो ग्रीन कैंडल है इस रेड कैंडल को निकल जाती है। इस प्रकार से जो है एक नेगेटिव ट्रेंड चल रहा होता है, एक जो है डाउन ट्रेंड चल रहा होता है, वो कन्वर्ट होकर एक अप ट्रेंड में यहाँ से चलने लगता है। इसी प्रकार अगर हम बात करें बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न की, तो उसमें क्या होता है कि जो हमारी कैंडल होती है उसमें आप यहाँ रेड कैंडल देख रहे हैं, यहाँ ग्रीन कैंडल होती है और अप ट्रेंड पर होती है। वहीं अगर और यहाँ जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हैं यहाँ एक रेड कैंडल होती है। मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न कुछ इस प्रकार का दिखता है। यह एक अप ट्रेंड पर बनता है। मान लीजिए यहाँ जो एक अप ट्रेंड चल रहा हो, देन जब ये कैंडलस्टिक पैटर्न बना इसके बाद से जो है डाउन ट्रेंड चालू हो जाता है। इनकी एंट्री, इनका एग्जिट, ये सब भी आपको मैं क्लियर करूंगा। तो दोस्तों मैंने आपको जैसा बताया था कि जो ग्रीन कैंडल थी उस समय बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न में वह ग्रीन कैंडल के अंदर रेड कैंडल समा रही थी, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ कुछ उल्टा है। यहाँ अगर हम हम देखें यहाँ तो हमारी जो एक रेड एक ग्रीन कैंडल है ये हमारी इस रेड कैंडल के अंदर समा सकती है। मतलब ग्रीन कैंडल की बॉडी इतनी छोटी होनी चाहिए कि वो हमारी रेड कैंडल में आ जाए और एक गैप डाउन ओपनिंग के साथ, एक गैप अप ओपनिंग के साथ इसकी हमारी जो बेयरिश कैंडल होती है इसकी ओपनिंग होनी चाहिए और इसका क्लोजिंग हमारी जो बुलिश कैंडल होती है उसके क्लोज के नीचे होना चाहिए। तो दोस्तों अब आपने यह समझ लिया कि बुलिश इंगल्फिंग कैंडल स्टिक और बेयरिश इंगल्फिंग कैंडल बनता कैसा है, दिखता कैसा है। अब हम इन हम अब हम इन दोनों कैंडलस्टिक पैटर्न को मार्केट में किस प्रकार बनेंगे यह देखेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना होगा कि बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक हमेशा अप ट्रेंड के टॉप पर बनेगा तो ही वर्केबल होगा। वहीं अगर बात करें बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न जो होगा वो डाउन ट्रेंड के बॉटम में बनेगा तभी ज़्यादा वर्केबल होगा। अब दोस्तों हम इन दोनों कैंडलस्टिक को जो है एक बार मार्केट में देख लेते हैं कि हमारा जो बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न और साथ ही जो हमारा बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न ये मार्केट में किस प्रकार दिखेंगे। तो दोस्तों चलते हैं लाइव लाइव मार्केट में मैं आपको जो है मार्केट के चार्ट्स के ऊपर बता देता हूँ कि बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न और बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न आपको जो है मार्केट में किस प्रकार वर्क देते हैं, इनका एंट्री, इनका एग्जिट सब कुछ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ लाइव मार्केट में देख सकते हैं, मैंने क्या किया है यहाँ पे एक इंडिकेटर की हेल्प लिए। आप यहाँ इंडिकेटर्स में जाना, देन आप यहाँ सर्च करिएगा ऑल कैंडलस्टिक पैटर्न। ये देखो आप यहाँ ऊपर ही ऊपर इसे देख लेंगे, देन इस पर क्लिक करिएगा तो आप जो है आपको मार्केट में आप यहाँ banknifty के डे टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं, यहाँ आप देखेंगे जैसे ही आप इस इंडिकेटर को ऑन करते हैं आपको यहाँ जो है कैंडल्स के नाम दिखने लग जाएंगे। जैसे यहाँ लिख रखा है डी डोजी, यहाँ लिख रखा है बुलिश इंगल्फिंग और इसके साथ यहाँ इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है। तो दोस्तों मैंने जैसा कि आपको बताया बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न जो होता है वो एक डाउन ट्रेंड के बॉटम में बनता है। आप यहाँ देखेंगे एक डाउन ट्रेंड चल रहा था, ये कैंडल एक रेड कैंडल बनी, एक गैप डाउन में एक काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग हमें बुलिश इंगल्फिंग एक बुलिश कैंडल बनती हुई दिखी और साथ ही साथ जो है इसके ऊपर इसने क्लोजिंग भी दी, मतलब जो हमारी रेड कैंडल है पूरी इसके अंदर आ सकती है। इसके बाद से आप यहाँ देखें तो ट्रेंड काफ़ी अच्छा ऊपर जो है कन्वर्ट हो गया है। तो दोस्तों आपको जो है इसमें मैं एंट्री एग्जिट क्लियर कर देता हूँ कि इसमें हमें एंट्री कहाँ होती है। इसमें हमारी जो एंट्री कंफर्मेशन होती है इसकी अगली कैंडल होती है, जो आप यहाँ इसके अगली कैंडल देख रहे हैं हमारी यहाँ इसके क्लोज पे एंट्री होती है और हमारा जो स्टॉप लॉस होता है वो हमारे इस ग्रीन कैंडल का जो है लो होता। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं हमारा इतना सी स्टॉप लॉस देन हम जो है इतना अच्छा एक ट्रेंड रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। अब इसी के बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में, तो यहाँ अगर हम इस जो हमारा एक इंडिकेटर इसके सहायता से देखें तो दोस्तों आप यहाँ देखेंगे यहाँ एक बी लिखा है, At the end of given up trend, मतलब अप ट्रेंड के खत्म होने पर ये एक जो है बनता है। मैंने जैसे कि आपको बताया कि अप ट्रेंड के टॉप पर हमारा जो है एक बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनता है, बियरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बनता है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारी एक रेड कैंडल है, इस यह हमारी जो एक ग्रीन कैंडल है इसके मुकाबले काफ़ी बड़ी है, मतलब जो है ग्रीन कैंडल हमारी इस रेड कैंडल में समा सकती है। और उसके बाद अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ से ट्रेंड जो है नीचे की ओर कन्वर्ट हो गया। हमारे जो इसमें एंट्री होती वो इसकी अगली कैंडल के क्लोज पे होती और हमारा जो इसका एसएल होता वो हमारा होता जो हमारी रेड कैंडल है उसका हाई। और वहीं अगर एक और हम इसका एग्जाम्पल देखें, यही दिया है हमारी बियरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक का एक, एक और एग्जाम्पल। दोस्तों ये एक अप ट्रेंड है, इसके टॉप पे नहीं बना, लेकिन यहाँ वापस एक और अप ट्रेंड चला, इसके टॉप पे आप यहाँ देख सकते हैं काफी स्ट्रॉन्ग हमें जो है एक बियरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बनता हुआ दिखा। तो यहाँ से मार्केट आप यहाँ देखें तो एकदम एक डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया एक अप ट्रेंड से। तो दोस्तों आप यहाँ कैंडलस्टिक पैटर्न्स का जो है उपयोग काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं। इस हमारा जो एक बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है इसका उपयोग आप देख सकते हैं कि यह मार्केट में किस प्रकार जो है वर्क करता है। लेकिन दोस्तों हमें जो अपनी ट्रेड है वो सिर्फ किसी कैंडलस्टिक पैटर्न के आधार पर नहीं लेनी है। हमें कैंडलस्टिक पैटर्न एक संभावना प्रकट करता है, इसके बाद भी हमें बहुत सारे जो है टेक्निकल एनालिसिस का उपयोग करते हुए बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखते हुए ब्रेकआउट का या ऑप्शन चेन का एनालिसिस करते हुए जो है अपनों को किसी भी ट्रेड में एंटर होना है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आपने इस वीडियो से ज़रूर बुलिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न और बेरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न को अच्छे से समझा होगा। आपको ये समझ आ गया होगा कि ये कैंडलस्टिक पैटर्न का क्या, का क्या उपयोग है, ये हमें मार्केट में क्या बताते हैं, ये ट्रेंड रिवर्सल है, कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो पर, लेकिन जब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ हमें ज़रूर एक कमेंट सेक्शन में अपना एक महत्वपूर्ण कमेंट छोड़े और हमें मोटिवेट करें। दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पर।